नमस्कार, सुप्रभात। कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे और अपनी आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, मैं प्रशांत वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने हिंदी साहित्य यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम कर रहे थे Mock Test. जो मॉक जो Mock Test हमारा हो रहा था, ये हो रहा था हमारा MA HINDI के लिए 2021 के एंट्रेंस एग्जाम के लिए, जो कि हमारा प्लेटफॉर्म है हमारे J N U, B H U, Jamia और डी यू। समझ गए, जामिया का एग्जाम हो गया हमारा, तो हमारे यहाँ पे जामिया हो गया है, J N U, B H U और डी और एम यू रहेगा। समझ गए, इन सभी की यूनिवर्सिटी की तैयारी हम कर रहे हैं इस चैनल के माध्यम से MA HINDI के लिए, जो आपका एंट्रेंस होगा 2021 के लिए। तो यहाँ पे हम कर रहे थे 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के। तो इससे पहले हमने 50 क्वेश्चन करा दिए हैं। आज का जो हमारा इससे शुरू होगा, यहाँ से इक्यावन में से शुरू करेंगे हम, 100 पे ख़त्म करेंगे। समझ गए। तो इससे पहले की जो हमारे 50 क्वेश्चन है उसकी जो वीडियो है, उसके जो क्वेश्चन है नीचे डिस्क्रिप्शन में आ रहा है, वहाँ जाके आप उसके पहले के 50 क्वेश्चन जरूर करें, क्योंकि आपको वहाँ से देखने के बाद अब जब यहाँ पे आएंगे तब आपका फाइनल स्कोर पता चलेगा कि 100 में से आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो समझ गए सभी साथी मैंने क्या कहा है, आप 50 क्वेश्चन पहले के कर लीजिए और 50 क्वेश्चन यहाँ करेंगे आप, 100 क्वेश्चन हो जाएंगे। 100 में से आपका कितना स्कोर रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में आप कृपया करके जरूर बताएं। समझ गए। ये आपका जो Mock Test है आप सभी को बता दूं दोस्तों, जितने भी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं उन सभी को बता दूं, ये दोस्तों आपका जो Mock Test है आपको डेली दो प्रोवाइड कराए जाएंगे, आपको 50 क्वेश्चन पहले और 50 क्वेश्चन बाद में। तो 50 क्वेश्चन जो पहले होंगे वो नौ बजे की नौ बजे की क्लास होगी सुबह के समय, और 50 क्वेश्चन जो हमारे शाम के समय होती है 5 बजे की क्लास। पुराने जितने भी साथी हैं उन सभी को पता है हमारी क्या टाइमिंग रहती है क्लास की। तो आपको 100 क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाएंगे पर डे, जब तक आपका जे एन यू का एंट्रेंस नहीं हो जाता। समझ गए। जे एन यू का भी आगे जो हमारा ड्यू का होने वाला है तो उसमें भी हम आपको निरंतर प्रयास में रहेंगे आप सभी को क्वेश्चन प्रोवाइड कराने में। समझ गए। तो आप बस तैयारी बढ़िया तरीके से कर दीजिए और जितने भी आपको इसमें क्वेश्चन कराए जाते हैं उन सभी क्वेश्चनों का अपना सटीक उत्तर लगाने का प्रयास करना और जितने क्वेश्चन हो सभी का सही विकल्प लगाइए। समझ गए। तो शुरू करते हैं अपने, फिर हम ये इक्यावनवा क्वेश्चन यहाँ से शुरू करेंगे और 100 क्वेश्चन पे ख़त्म करेंगे। तो चैनल पर पहली बार विजिट करने वाले उन सभी साथियों से कहना चाहूँगा दोस्तों, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आपको J N U, B H U, Jamia और डी से आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन होती है सबसे पहले प्रोवाइड कराई जाती है। और विशेष चैनल हमारे यहाँ पर हिंदी साहित्य के लिए है। तो हिंदी साहित्य का मतलब है यहाँ पे आपको यू जी से NET, J R F, T G T, P G T, D S S B, K V S, N V S सभी के जो तमाम एग्जाम होते हैं हिंदी से रिलेटेड, उन सभी की तैयारी यहाँ पे आपको कराई जाती है बहुत ही बढ़िया तरीके से। समझ गए। तो वीडियो को दोस्तों जल्दी से लाइक कर दिए, हम जल्दी से अपना चैनल जो है अपना Mock Test से शुरू करने जा रहे हैं। और सभी के सभी जितने भी साथी हैं जल्दी जल्दी लाइव आ जाइए, आपका जो Mock Test है शुरू होने वाला है। समझ गए दोस्तों। तो जल्दी जल्दी दोस्तों शेयर कर दीजिए, जितने भी आपके टेलीग्राम चैनल के ग्रुप हैं, व्हाट्सअप के ग्रुप हैं, जहाँ जहाँ आप ग्रुप हैं आपके, वहाँ जल्दी से जल्दी आप शेयर कर सकते हैं इसे। तो शुरू कर लेते हैं जल्दी से दोस्तों अपना फिर हम इक्यावनवा क्वेश्चन।
तो यहाँ पर जो हमारा बेस्ट स्कोर रहने वाला है, आप सभी को पता है यही होगा। तो आज जो हमारे हंड्रेड क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे तो उसमें से आपको बताना है कि आपको हंड्रेड में से कितना रहा, समझ गए। तो आपका ये डिसाइड करेगा कि आपका सौ में से कितने अंक आपने प्राप्त करे हैं, समझ गए, सौ में से कितने क्वेश्चन आपने ठीक करे हैं, समझ गए। तो जल्दी से इक्यावन क्वेश्चन शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों आपका इक्यावनवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी साथी सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हिंदी साहित्य ऐतिहासिक ग्रंथ को आधुनिक साहित्य संपत्ति का बीजक कहा गया, किसमें कहा गया था आपको बताना है। जल्दी से आंसर लगाने का प्रयास करना मेरे साथी। इक्यावनवे का सही विकल्प क्या होगा? तो यहाँ पे हमारा जो सही विकल्प जाएगा ऑप्शन नंबर डी पे, हिंदी, हिंदू पुस्तक साहित्य, हिंदू पुस्तक साहित्य यहाँ पे सही विकल्प होने वाला है। बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। सभी मेरे साथी सही विकल्प, विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके साहित्य इतिहास ग्रंथ में आदिकाल के लिए चारण काल शब्द का प्रयोग जो है नहीं हुआ था? बताइए किसने नहीं हुआ था? Doctor Grierson, doctor Ramkumar Verma, F A कई, डॉक्टर रामशंकर शुक्ल। तो आशा करता हूँ मेरे सभी साथियों ने इसका विकल्प लगा लिया होगा। तो option number D, option number D doctor, doctor Ramshankar Shukla इसका सही विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तिरपनवा आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। सभी साथी सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। तो क्वेश्चन है हमारा, आदिकालीन साहित्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पढ़िए और सही विकल्प लगाने का प्रयास करिए। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही विकल्प होगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर सी। समझ गए साथियों? बढ़ते हैं फिर अपने हम चौवनवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चौवनवा आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, 54। सभी साथी सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। तो क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसने अपने साहित्य ग्रंथ में साहित्य के विकास के संबंध में, संबंध के साथ साथ संवेदना का विकास रेखांकित किया? बताइए किसने किया था? Doctor Ramswaroop Chaturvedi ji, doctor Vasudev Singh ji, Rahul Sankrityayan ji या गणपति चंद्रगुप्त जी। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में किसने अपने इतिहास ग्रंथ में साहित्य के विकास के साथ साथ संवेदना के विकास को रेखांकित किया? तो यहाँ पे हमारा जो सही विकल्प चलाएगा डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी जी ने किया था। समझ गए? चौवनवे का ए आंसर एकदम करेक्ट होने वाला है। सभी के सभी अपने चार क्वेश्चन हो चुके हैं, कितने क्वेश्चन ठीक हुए सभी को नोट डाउन करते रहें कि हमारा इक्यावनवा ठीक हुआ, बावनवा ठीक हुआ, तिरपनवा ठीक हुआ, चौवनवा ठीक हुआ। तो ऐसे आप जब पूरा हंड्रेड कर लेंगे तो आपका स्कोर बन जाएगा, कितना स्कोर रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकेंगे आसानी से। तो बढ़ते हैं फिर पचपनवें पचपनवें क्वेश्चन की तरफ।
तो यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन एक साथ मिल रहे हैं, जल्दी से विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। पचपन, पचपनवा और छप्पनवा, समझ गए। पुरानी हिंदी का उदय किससे माना गया है बताइए, अवहट्ट से, संस्कृत से, पाली से या प्राकृत से, समझ गए। और छप्पनवा क्वेश्चन हमारा, अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त ग्रंथ कौन सा है? तो पचपनवें का सही विकल्प क्या होगा? तो पचपनवें का सही विकल्प होगा हमारा अवहट्ट से, समझ गए। अवहट्ट से पुरानी हिंदी का उदय माना जाता है, समझ गए। बात करें कि छप्पनवा क्वेश्चन हमारा अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त ग्रंथ कौन सा है? तो मुक्त ग्रंथ की बात करी जाए तो यहाँ पे हमारा कौन सा होगा? खुमान रासो, एकदम ठीक विकल्प होने वाला है, ऑप्शन नंबर डी, समझ गए। तो सत्तानवे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फिर। सत्तानवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी साथी सही विकल्प लगाएंगे। सूरदास की रचना में संस्कृत की कोमलकांत पदावली और अनुप्रासों की वजह छटा नहीं है जो तुलसी की रचना में दिखाई पड़ती है। ये किसका ग्रंथ है, किसका कथन है दोस्तों, पूछा गया इसमें किसका कथन है? तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, डॉक्टर रामविलास शर्मा, रामविलास चतुर्वेदी जी या डॉक्टर क्या आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। बताइए सही विकल्प क्या होगा यहाँ पर सत्तावन का। तो आशा करता हूँ सभी ने विकल्प लगाया होगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसका सही विकल्प होने वाला है, समझ गए। तो बढ़ते हैं अपने फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आपका अट्ठावनवा और उनसठ दोनों एक साथ है, अट्ठावन उनसठ दोनों एक साथ है, समझ गए। तो यहाँ पे हमको अट्ठावनवें क्वेश्चन में हमारा द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य जिन्होंने अपने सिद्धांत अधिकतर भगवत पुराण से लिए, किसने लिए थे? आचार्य शंकर जी ने, विष्णु स्वामी जी ने, निम्बार्क जी ने या आचार्य मध्वाचार्य जी ने, आचार्य माधव जी ने। और उनसठवां क्वेश्चन है हमारा, निर्गुण संत कवियों में सर्वाधिक सशक्त एवं सुशिक्षित संत थे, कौन थे बताइए। तो हमारा अट्ठावनवें का सही विकल्प जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समझ गए। अट्ठावन का ऑप्शन नंबर डी सही विकल्प होगा, आचार्य माधव। बात करें कि उनसठ के लिए, तो उनसठ का हमारा जो सही विकल्प जाएगा कौन सा? Option number B, option number B होगा इसमें, सुंदर दास, है ना। सुशिक्षित, सुशिक्षित एवं संत कवि जो थे कौन थे? सुंदर दास जी, समझ गए। तो बढ़ते हैं साठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सातवां, साठवां आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। संत साहित्य का स्वरूप है, क्या है स्वरूप बताइए। तो आशा करता हूँ सभी ने सही विकल्प लगा लिया होगा। तो मुक्त काव्य, ऑप्शन नंबर ए मुक्त काव्य, समझ गए। संत साहित्य का जो स्वरूप है वो मुक्त काव्य है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प होगा। बढ़ते हैं इकसठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर इकसठवां आपकी स्क्रीन पे आ चुका है मेरे साथियों। दादू दयाल के शिष्य परंपरा में, दादू दयाल की शिष्य परंपरा में किस संत ने सत्यनामी परम, सत्यनामी संप्रदाय चलाया, किसने बताइए। इकसठ का सही विकल्प क्या होगा?
जगजीवन दास जी, संत दास जी, जगन्नाथ दास जी या सुंदर दास जी? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। कौन सा? Option number A, Jagjivan Das ji. समझ गए? तो बढ़ते हैं अपने फिर हम बासठवें क्वेश्चन की तरफ। तो बासठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी मेरे साथी सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। किस सूफी कवि ने अपनी कृतियों में, अपनी कृति में चौपाइयों के बीच दोहे न रखकर बरवे का प्रयोग किया? बताइए किसने किया था? बासठ का सही विकल्प क्या होगा? तो option number C, Noor Ahmad ji. समझ गए, ये इसका सही विकल्प होगा। किस सूफी कवि ने अपनी कृतियों में चौपाइयों के बीच दोहे न रखकर बरवे का प्रयोग किया? तो किसने किया था? नूर मोहम्मद जी ने किया था। समझ गए? तो बढ़ते हैं अपने फिर हम तिरसठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठवां आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी साथी सही विकल्प लगाएंगे। क्वेश्चन हमारा, भारतीय अद्वैतवाद में जो स्थान माया का है वही सूफी काव्य में किसका है? वह स्थान किसका है बताइए? वैभव का, लक्ष्मी का, शैतान का या इंसान का? तिरसठ का सही विकल्प क्या होगा? तो आशा करता हूँ सभी विकल्प लगा लिया होगा सभी साथियों ने। तो तिरसठ का हमारा सही विकल्प जाएगा शैतान का। समझ गए, शैतान का। याद रख लीजिए, भारतीय अद्वैतवाद में जो स्थान माया का है ना, वही सूफी काव्य में शैतान का माना गया है। समझ गए? तो बढ़ते हैं अपने फिर हम चौंसठवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौंसठवां आपकी स्क्रीन पे है। सभी साथी सही विकल्प लगाएंगे। तुलसीदास ने रामचरितमानस की जो रचना की थी, आरंभ कब से शुरू की थी बताइए? इसमें सही विकल्प क्या होगा? उन्नीस सौ चवालीस, ओ पंद्रह सौ चवालीस, पंद्रह सौ चौवन, पंद्रह सौ चौंसठ या पंद्रह सौ चौहत्तर। तो चौंसठ का सही विकल्प क्या होगा? तो जितने भी मेरे साथी ऑप्शन नंबर डी पे जा रहे हैं, पंद्रह सौ चौहत्तर इसका सही विकल्प होने वाला है। समझ गए? तो रामचरितमानस ने तुलसीदास तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना आरंभ की थी पंद्रह सौ चौहत्तर में की थी। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम पैंसठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ बताइए, कवितावली में कवितावली में कितनी कविताएं हैं? पच्चीस कविता, दो सौ पच्चीस कविता, एक सौ पच्चीस कविता या तीन सौ पच्चीस कविता? बताइए पैंसठ का सही विकल्प क्या होगा? कवितावली में कितनी कविताएं हैं? तो जितने भी मेरे साथी यहाँ पर डी पे जा रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी पे, तो एकदम ठीक हो जाएगा। तीन सौ पच्चीस यहाँ पे कविता है कवितावली में, समझ गए, याद रखिए। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम छियासठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छियासठवां आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी साथी सही विकल्प लगाएंगे। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के किस ग्रंथ में भ्रमर गीत परंपरा का निर्वाह हुआ है? बताइए। प्रिय प्रवास में, वेदी वनवास में, रसकलश में या परिजात में?
तो छियासठ का हमारा सही विकल्प क्या होगा दोस्तों? तो आशा करता हूँ मेरे सभी साथियों ने लगा लिएगा। तो प्रिय प्रवास इसका सही विकल्प होगा। अयोध्या सिंह उपाध्याय जो हैं उनका किस ग्रंथ में भ्रमर गीत परंपरा का निर्वाह हुआ था, किसमें हुआ था? प्रिय प्रवास में हुआ था। तो आपको छियासठ का ए विकल्प लगाना था, जो कि ए विकल्प सही होगा। बढ़ते हैं अपने फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, सभी साथी सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। अष्टछापी भक्तों में सुर के बाद सर्वाधिक ख्याति प्राप्त कवि कौन है? नंददास जी, कुंभन दास जी, कृष्णदास जी या परमानंद दास जी? तो आशा करता हूँ सही विकल्प लगा लिया होगा आप सभी ने। तो ऑप्शन नंबर ए नंददास जी, समझ गए। सूरदास के बाद कौन है सबसे ज़्यादा जो व्याख्याति प्राप्त हैं, ज़्यादा विद्यमान जो माने जाते हैं? नंददास जी, समझ गए। तो बढ़ते हैं फिर अड़सठवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठवां आज आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों, सही विकल्प लगाएंगे। जैनेन्द्र से इसमें पूछा है कौन से पात्र हैं जो जैनेन्द्र द्वारा रचित उपन्यासों के हैं? ये तो सभी चार के चारों आपके जैनेन्द्र के उपन्यास हैं, सत्यधन, श्रीकांत, रामेश्वर और जितेन, समझ गए। ये सभी आपके जैनेन्द्र कुमार जी के उपन्यास हैं। आप सभी को बताना है कि इनमें से ये ये पात्र हैं आप सभी के, समझ गए। ये उपन्यास के पात्र हैं, सत्यधन, श्रीकांत, रामेश्वर, जितेन, ये सभी जैनेन्द्र के किसी ना किसी उपन्यास के पात्र हैं। आप सभी को बताना है कि कौन कौन से इसके अंदर पात्र हैं जैनेन्द्र जी के या नहीं हैं। तो ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो अड़सठवें का सही विकल्प क्या होगा दोस्तों? तो आशा करता हूँ आप सभी ने लगाया होगा इसका आंसर। तो अड़सठ का हमारा सही विकल्प चलाएगा कौन सा? सी। तो यहाँ पे हमारा पहला हो जाएगा सत्यधन, रुकिए, हाँ सत्यधन हो जाएगा हमारा, श्रीकांत हो जाएगा और जितेन हो जाएगा, रामेश्वर ये नहीं होगा, समझ गए, इसका गलत है। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम उनसठवें क्वेश्चन की तरफ, उनहत्तर, हाँ उनहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो उनहत्तरवां क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी की स्क्रीन पर। कौन से निबंध संग्रह, कौन से निबंध संग्रह हरिशंकर परसाई द्वारा रचित है? हरिशंकर परसाई द्वारा कौन सा रचित है बताइए, कौन सा इसके अंदर सही विकल्प होगा? देखिए और सही विकल्प लगाने का प्रयास करना मेरे साथियों। आशा करता हूं कि मेरे सभी साथियों ने इसका विकल्प लगा लिया होगा, समझ गए। तो हमारा यहाँ पर उनहत्तरवें का सही विकल्प जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समझ गए। अपनी अपनी बीमारी यह आपका सही विकल्प होगा। और बात करें कि तीसरा, तीसरा तो यहाँ पे हमारा ये तीसरा है, समझ गए? ये दूसरा हो गया, ये आपका पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, तो समझ गए, ये तीसरा है आपका। तो एक तो एक ये हमारा हो जाएगा पहला और तीसरा, ये इसका सही विकल्प होने वाला है, समझ गए। तो हरिशंकर परसाई द्वारा रचित जो निबंध संग्रह हैं अपनी अपनी बीमारी हंसते हैं रोते हैं, ये इसका सही विकल्प होने वाला है, समझ गए। तो बढ़ते हैं सत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। सत्तरवां क्वेश्चन, समझ गए। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर, समझ गए, सेवेंटी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है। कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित अवधारणाओं को सही अनुक्रम कीजिए, बताइए। पहले कौन सी अवधारणा आती है, फिर उसके बाद कौन सी अवधारणा आती है, फिर कौन सी वाली आती है। तो आप देखिए और सही विकल्प लगाने का प्रयास करिए। तो आशा करता हूँ सभी ने इसका विकल्प लगा लिया होगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा, कौन सा ऑप्शन नंबर बी। तो प्रत्ययवाद, मार्क्सवाद, फिर मानववाद, फिर फांसीवाद, फिर इसका ये सही विकल्प होने वाला है ऑप्शन नंबर बी। देख लीजिए साथियों, जिसका भी ये विकल्प था तो एकदम ठीक हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम इकहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। इकहत्तरवां क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पूछा गया दोस्तों आपसे सिंपली भीष्म साहनी के नाटकों का सही अनुक्रम बता दीजिए इस क्वेश्चन के अंदर। जल्दी से देखिए और, और इसका सही विकल्प लगाने का प्रयास करना मेरे साथियों। तो आशा करता हूँ मेरे सभी साथियों ने इसका विकल्प लगा लिया होगा। तो हमारा option number C, option number C पहले आया आपका मुआवजा, फिर माधवी, फिर हनुस, फिर आलमगीर, समझ गए। बढ़ते हैं फिर हम बहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बहत्तरवां आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सखी संप्रदाय का उपास्य तत्व कौन सा है बताइए। देखिए और सही विकल्प लगाने का प्रयास करना मेरे साथियों। बहत्तर का आपका सही विकल्प क्या होने वाला है? तो यहाँ पर हमारा जो सही विकल्प चला जाएगा सखी संप्रदाय का उपास्य तत्व जो है हमारा रूप और प्रेम है, समझ गया। ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प होगा। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम तिहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तिहत्तरवां आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों। पुष्टि मार्ग क्या है आप सभी को बताना है। पुष्टि मार्ग इसमें क्या है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से देख लें और सही विकल्प लगाने के प्रयास करें, सही विकल्प लगाने का प्रयास करें। तो आशा करता हूँ सभी ने विकल्प लगा लिया होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए चला जाएगा, भगवान के अनुग्रह का मार्ग।
तिहत्तरवें का ए सही होगा, समझ गए? भगवान के अनुग्रह का मार्ग पुष्टि मार्ग होता है, समझ गए? बढ़ते हैं अपने फिर हम चौहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, गीतिका का रचना काल बताना है आपको, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए 1934, ऑप्शन नंबर बी 1935, option number C 1936, option number D 1932। तो गीतिका का रचना काल क्या है, आशा करता हूँ सभी ने लगा लिया होगा। तो हमारे यहाँ पे सही विकल्प चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गीतिका का जो रचना काल है 1936 है, समझ गए? 1936, समझ गए। बढ़ते हैं फिर अपने हम पिछहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर आपकी स्क्रीन पर, घर की बात, भैया घर की बात किस साहित्य का, साहित्यकार की आत्मकथा है, बताइए? श्याम सुंदर दास जी की, प्रभाकर जी की, विद्यानिवास मिश्र जी की या रामविलास शर्मा जी की? तो पिछहत्तर का सही विकल्प क्या होगा? घर की बात किस साहित्यकार की आत्मकथा है? तो हमारा पिछहत्तर का जो सही विकल्प चलाएगा ऑप्शन नंबर सी, विद्यानिवास मिश्र, समझ के विद्यानिवास मिश्र इसका सही विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम छिहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। छिहत्तरवां क्वेश्चन आपका अभिकथन और तर्क से रिलेटेड है, आप सभी को इसके अंदर बताना है कौन सा सही होगा और कौन सा गलत होगा। तो यहाँ पे हमारा अभिकथन है, मोहन राकेश, मोहन राकेश के नाटक स्त्री पुरुष के बीच लगाव और तनाव का प्रदर्शन है, समझ गए। और तर्क दिया गया है क्योंकि उनके, क्योंकि उनके नाटकों में, नाटकों के सभी स्त्री पात्र पुरुषों के प्रति विरोध भाव रखते थे, रखते हैं। बताइए सही विकल्प क्या होने वाला है यहाँ पर हमारा छिहत्तर का? तो हम यहाँ देखेंगे हमारा छिहत्तर का सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे हमारा ये जो है अभिकथन गलत है और तर्क हमारा एकदम ठीक है, समझ गए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते हैं फिर अपने सतहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आपका आ गया है सतहत्तरवां क्वेश्चन। तो सतहत्तरवें क्वेश्चन में कहा है वल्लभाचार्य की मृत्यु के बाद किसने कहा था पुष्टि मार्ग का जहाज जात है सो जाके सो जाको कुछ लेना हो सो लेओ। तो आशा करता हूँ सभी ने इसको विकल्प लगा लिया होगा, सभी को पता होगा इसका आंसर। तो हमारा यहाँ पे सही विकल्प चला जाएगा सतहत्तर का विट्ठल नाथ जी, समझ गए कौन सा? विट्ठल नाथ जी। बढ़ते हैं फिर अठहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। तो अठहत्तरवां क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है मेरे साथियों। विश्वनाथ प्रसाद निम्नलिखित में से किस उपन्यास का पात्र है? तो बताइए अठहत्तरवें का सही विकल्प क्या होगा? विश्वनाथ जो है, विश्वनाथ प्रसाद किस उपन्यास का पात्र है? तो यहाँ पे हमारा जो सही विकल्प चलाएगा मैला आंचल, समझ गए, मैला आंचल ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प होगा। बढ़ते हैं फिर अपने हम उन्नासवीं क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है दोस्तों, सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे।
तो यहाँ पे आपकी जो पंक्ति दी हुई है इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि अज्ञ की, समझ गए, अज्ञ है, अज्ञ की किस कविता की है, समझ गए, अज्ञ की किस कविता की है। तो इसमें आएगा उड़ गया गरजता यंत्र गरुड़। तो ये किसकी पंक्ति है, किस पंक्ति में दिया गया है अज्ञ की, तो पहचानेंगे और सही विकल्प लगाने का इसके अंदर पहचान कर, उत्तर लगाने का प्रयास करेंगे। तो ऑप्शन देख लेते हैं हमारे, पहचान, सांप, हरी घास पर क्षण भर, हवाई अड्डे पर विवाद, हवाई अड्डे पे विदा। तो सही विकल्प क्या होगा दोस्तों यहाँ पे हमारा 79 का, तो ऑप्शन नंबर डी हवाई अड्डे पर विदा, हवाई अड्डे पर विदा इसका सही विकल्प होने जा रहा है कि आगे की किस पंक्ति से है, किस पंक्ति से, तो, तो हवाई अड्डे की, हवाई अड्डे पर विदा इसका सही विकल्प होने वाला है। उड़ गया गरजता यंत्र गरुड़, तो ये हमारी आगे की हवाई अड्डे पर विदा का पंक्ति है, समझ गए। बढ़ते हैं फिर अस्सी, अस्सीवें क्वेश्चन की तरफ। तो अस्सी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इक्कीस अस्सीवां क्वेश्चन। यहाँ पूछा गया आपको, 19वीं शताब्दी के मध्यवर्गीय बनिया समाज के जीवन का यथार्थ चित्रण किस उपन्यास में किया गया? Option number A Devrani Jethani, option number B Vama Shikshak, या सी रानी केतकी की कहानी, या ऑप्शन नंबर डी भाग्यवती। तो आशा करता हूँ मेरे सभी साथी इसका सही विकल्प लगाएंगे। 19वीं शताब्दी में जो मध्यवर्गीय बनिया समाज का जो जीवन का यथार्थ चित्रण हुआ था, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए चला जाएगा। कौन सा? Option number A Devrani Jethani इसका सही विकल्प होगा। तो यहाँ पे हमारा ये उपन्यास है, आप सभी को याद रखना है, देवरानी जेठानी, और ये मध्यवर्गीय बनिया समाज के जीवन का यथार्थ चित्रण इसमें किया गया था, 19वीं शताब्दी की है, समझ गए। तो बढ़ते हैं इक्यासीवें क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आपका आ गया है इक्कीस, इक्या, इक्यासी क्वेश्चन, इक्यासी, एटी वन, समझ गए। हिंदू मुस्लिम एकता को प्रतिपादित करने वाला कौन सा नाटक है? दोस्तों एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मैं इसमें देना चाहूँगा ये कि हम दोस्तों इसमें जो प्रश्न करा रहे हैं ना, ये महत्वपूर्ण होते हैं आप सभी के लिए, मैं बता दूं, क्योंकि आप जब जेएनयू का एग्जाम देंगे तो वहाँ डायरेक्ट किसी क्वेश्चन को नहीं पूछेगा कि आप ए, किसी का फला फला नाटक बता दीजिए किसका हैगा, कि फला फला उपन्यास किसका आएगा, डायरेक्ट नहीं पूछेगा वो। उसमें ये पूछेगा कि आखिर वो उपन्यास लिखा है तो लिखा किस लिए गया है, अगर उसमें किसी चीज़ की व्याख्या करी गई है तो किस लिए करी गई है, करी गई है तो वो किस लिए करी गई थी, क्या हुआ था। तो ऐसे क्वेश्चन जेएनयू डालता है। तो आप सभी को जब पढ़ेंगे ना आप, तो किसी के जब अ, मतलब किसी का उपन्यास पढ़ते हैं, कुछ पढ़ते हैं, तो उसके अंदर की जरूर पढ़ा करिए कि वो किसके ऊपर लिखी गई है, किसान के ऊपर लिखी गई है कि विरोध के ऊपर लिखी गई है, तो वो ज़रूरी होता है कि पढ़ने के लिहाज से। जब पढ़ेंगे आप तो उसको आप जल जब पढ़ते हैं तो आप ये भी देखा करिए कि आखिर उसमें जो टॉपिक चल रहा है, पॉइंट चल रहा है, आखिर किसके ऊपर चल रहा है। तो उसमें जब भी आप जब क्वेश्चन करेंगे, जब आप थ्योरी बेस करेंगे, तब आपको ज़्यादा समझ आएगा इसके अंदर, समझ गए। तो बताइए, हिंदू मुस्लिम एकता को प्रतिपादित करने वाला कौन सा नाटक है? तो आप जब आपने ये सही जो इसमें नाटक हैं जैसे नील देवी, रक्षाबंधन, सिंदूर की होली और सागर विजय। जब आपने ये नाटक सही से पढ़े होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इनमें से किसमें हिंदू मुस्लिम एकता को प्रतिपादित किया गया था। तो ये क्वेश्चन हम जब अब जब हम थ्योरी बेस पढ़ लेते हैं तो तभी हम क्वेश्चन को इनको जल्दी जल्दी करने का प्रयास लगा पाते हैं। तो इक्यासीवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इतनी देर से आ रहा था, आशा करता हूँ सभी विकल्प लगा लिए होंगे। तो इक्यासी का हमारा चला जाएगा रक्षाबंधन, रक्षाबंधन इसका सही विकल्प होगा, समझ गए। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम बाईसवां क्वेश्चन, बयासी, बयासी दोस्तों, एट्टी टू। तो बयासी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों मेरे साथियों। मैथिली शरण गुप्त की प्रतिभा का विकास सर्वाधिक किस साहित्य रूप में देखने को मिलता है? तो नाटककार के रूप में, प्रगतिकार के रूप में, प्रबंधकार रूप में या मुक्तिकारक रूप में। तो बयासी का सही विकल्प क्या होगा? तो हमारे यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा प्रबंधकार, प्रबंधकार रूप में। मैथिली शरण गुप्त की प्रतिभा का विकास जो है सर्वाधिक किस साहित्य रूप में देखने को मिलता है हमारा? तो प्रबंधकार रूप में देखने को मिलता है। बयासी का सी आंसर ठीक हो जाएगा। जल्दी जल्दी आप नोट डाउन करते हैं, आपके बयासी क्वेश्चन हो चुके हैं, आपके कितने ठीक हुए दोस्तों जल्दी से जल्दी समझ लीजिए। फिर आप ये मत कहना कि क्वेश्चन आगे हो गए, हमने नोट डाउन नहीं कर पाए कि हमारे कितने ठीक थे। तो तिरासीवां क्वेश्चन देखते हैं फिर। तिरासी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आशा करता हूँ कोई नहीं दोस्तों, हल्की सी दिक्कत हो गई थी, कोई नहीं, अब ठीक हो गया है। भूषण के किस काव्य धारा हैं, भूषण जो हैं वो किस तक काव्य धारा के कवि हैं, बताइए जल्दी से। रीति सिद्ध, रीतिबद्ध, रीति मुक्त, या इनमें से कोई भी नहीं। तिरासी का सही विकल्प लगाएंगे दोस्तों, आशा करता हूँ मेरे साथी इसका सही विकल्प लगा लिए होंगे। तो ऑप्शन नंबर बी कौन सा, रीतिबद्ध के भूषण जो है किस काव्य धारा के कवि हैं, रीतिबद्ध के, ऐसा हमें याद करना है, समझ गए। चौरासीवां क्वेश्चन देखते हैं फिर, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपका। भाव्य विलास जो है, भाव्य विलास किसकी रचना है? ऐसे क्वेश्चन नहीं देगा जेएनयू, मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चन नहीं देगा, पर हमें करके रखना है क्योंकि एक एक दो दो नंबर में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, समझ गए। तो हमें देखना है कि उसके अंदर कैसे कैसे अंदर पूछा गया, क्या क्या चीज़ हमने पढ़ी है, तो उसमें क्या पूछा जा रहा है, समझ गए। ऐसे मैंने आपको जो ऊपर बताया था वैसे ही है। तो भाव्य विलास किसकी रचना है आपको पता नहीं किसकी रचना है। तो चौरासी का जो हमारा सही विकल्प चलाएगा ऑप्शन नंबर सी, देवजी, समझ गए। तो यहाँ पे हम सभी प्लेटफॉर्म की तैयारी कर रहे हैं, कुछ स्पेसिफिक ये नहीं है कि हम जेएनयू की ही कराएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमको जो ड्यू में देखते हैं तो ड्यू में हमको नॉर्मली क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। वहाँ पे एक मतलब छोटा पूछ लेता है कि, कि कुछ भी किसी उपन्यास का बता दीजिए, किसका उपन्यास था, कौन से सन में आया था, तो ये वहाँ पूछता है। पर हम ड्यू में आएंगे तो ड्यू में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता वो, उसमें उपन्यास में क्या पूछा गया है वो पूछता है, क्या टॉपिक उस पर चल रहा है तो ये पूछता है, समझ गए ना। तो जल्दी से हम पचासवें क्वेश्चन की तरफ आ जाएंगे, इसमें हम कोई बात नहीं करेंगे, इसमें केवल हम Mock Test करेंगे, कुछ भी इसके अंदर बात नहीं होगी। तो पचासवें क्वेश्चन देखते हैं फिर।
तो पिचासीवां क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आज क्या है दोस्तों। तो आशा करता हूँ अब जो क्वेश्चन आएंगे आप सभी को बहुत ही करने में कठिनाई नहीं हुई होगी, क्योंकि जो क्वेश्चन थे बहुत ही वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, इसलिए मैंने उन सबको सबसे शुरू शुरू में डाला। तो धूप सा तन दीप सी मैं, हाँ अब आपको बताना है कि आप सभी को इसके अंदर ये तो पता होगा आखिर ये किसकी है, समझ गए। तो आप अब आपको ये बताना है कि ये कौन से में है, संध्या गीत में है, यमा में है, या दीपशिखा में है, या रश्मि में है। तो बताइए ये पंक्तियाँ कहाँ की हैं। पिचासी का जो हमारा सही विकल्प चला जाएगा किसमें है, संध्या गीत। संध्या गीत इसका सही विकल्प होगा। धूप सा तन दीप सी में महादेवी वर्मा जी, समझ गए। बढ़ते हैं छियासी क्वेश्चन की तरफ। तो छियासी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नंगपत तल में। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नगपग तल में। तो आपको बताना है ये जयशंकर प्रसाद जी के, आप सभी को पता होगा कि लहर, आंसू, कामायनी ये सभी किसकी है, जयशंकर प्रसाद जी की। तो आपको बताना है कि जयशंकर प्रसाद की ये किस में है, लहर में है, कामायनी में है, आंसू में है, चंद्रगुप्त में है। तो हमारा छियासी का जो सही विकल्प जाएगा आप सभी को बता दूं यहाँ पे हमारा कामायनी, समझ गए। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नगपग तल में, तो इसका कामायनी एकदम ठीक विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते अपने हम सतासी क्वेश्चन की तरफ। तो सतासी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों। जिसको नहीं गौरव था, जिसको नहीं गौरव था निज देश का अभिमान है, वो नर नहीं नर पशु डैश डैश डैश। बताइए किसका है ये। इसमें डायरेक्ट आपको पूछा गया आखिर ये है किसका, कथन जो है ये किसका है बताइए। राम नरेश त्रिपाठी जी का, सुमित्रा नंदन पंत जी का, जयशंकर प्रसाद जी का, या मैथिली शरण गुप्त जी का। सतासी का सही विकल्प क्या होगा? तो सतासी का हमारा जो सही विकल्प चलाएगा ऑप्शन नंबर डी, समझ गए, मैथिली शरण गुप्त इसका सही विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते हैं फिर हम अट्ठासी क्वेश्चन की तरफ। अट्ठासी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों। हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचार आज मिलकर, आओ विचारें आज मिलकर ये सभी समस्याएं। ये बताइए किसकी है? तो आप सभी को ये तो पता होगा कि मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती, साकेत, जयद्रथ, ये सभी पता होगी, है ना। अब आपको ये बताना है कि ये जो पंक्ति हैं ये किसकी हैं, कहाँ से ली गई हैं।
हम कौन थे, क्या होंगे और क्या हो, क्या, हम कौन थे, क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी, आओ मिलकर विचारें आज मिलकर ये सभी समस्याएं। तो किसमें थी? अठासी का सही विकल्प क्या होगा? तो भारत भारती में थी। इसमें अब भारत भारती याद रखना, भारत भारती मैथिली शरण गुप्त, समझ गए। तो एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ कि लास्ट ईयर से लास्ट ईयर ड्यू में 2019 में शायद भारत भारती से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था कि भारत भारती आखिर है किसकी, समझ गए ना। तो ऐसे क्वेश्चन में ड्यू में डालता है कि यहाँ पे आपका जेएनयू से तैयारी कर रहे हैं, जेएनयू सभी के क्वेश्चन होगी, तो हमको आपको ये तो बता ही देंगे भारत भारती आखिर किसके, साकेत किसकी, जयदेव किसकी है, तो आपको ये तो पता चल जाएगा, पर आपको जो पंक्ति है ये आपको पता नहीं चलेंगी, तो पंक्ति हमको जेएनयू वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, समझ के। बढ़ते हैं फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों, इसमें से बताना है आपको कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा सही नहीं है। तो जल्दी से देखिए और आंसर लगाने का प्रयास करिए। तो हमारा सही विकल्प चलाएगा कौन सा? Option number A, Haldi Ghati, Subhadra Kumari Chauhan, ये एकदम गलत है, समझ के। बढ़ते हैं नब्बे क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नब्बे, नब्बे नाइनटीन आपकी क्वेश्चन आ चुका है। लाल पीली जमीन, लाल पीली जमीन उपन्यास किसका है बताइए? हरिशंकर परसाई जी का, गोविंद मिश्र जी का, मैत्री पुष्पा जी का, ज्ञान चतुर्वेदी जी का। तो नब्बे का हमारा सही विकल्प चलाएगा कौन सा? Option number B, Govind Mishra, Lal Peeli Zameen उपन्यास किसका है? गोविंद मिश्र जी का। बढ़ते हैं फिर इक्यानवे क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है। प्राचीन और नवीन, प्राचीन और नवीन का सुंदर साम्राज्य भारतेंदु के किस काल का विशेष माधुर्य है? प्राचीन और नवीन का सुंदर सामंजस्य भारतेंदु की कला का विशेष माधुर्य है, किसमें है, किसने कहा है बताइए। इक्यानवे का सही विकल्प क्या होगा? रामचंद्र शुक्ल, गुलाब राय, महादेवी वर्मा, शांति प्रिय द्विवेदी जी। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए चला जाएगा, रामचंद्र शुक्ल जी, समझ गए। और रामचंद्र शुक्ल इसका सही विकल्प होगा। तो बढ़ते हैं फिर हम बारहवें क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप सभी की स्क्रीन पर, पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी की आलोचना का दृष्टिकोण था, बताइए क्या दृष्टिकोण था? नैतिकतावादी, रसवादी, तुलनात्मक या परिचयात्मक? तो हमारा बानवे का सही विकल्प चलाएगा ऑप्शन नंबर ए, नैतिकतावादी, समझ गए। बढ़ते हैं फिर अब पढ़ते हैं अपने फिर हम तिरानवे क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों, सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। निराला इज ऑलरेडी डेड किसने घोषित किया? अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको पता होगा किसने कहा था। तो आगे की बुक में ये कहा गया है निराला इज ऑलरेडी डेड. तो, तो आगे, हाँ आगे <laughs> मैंने बता ही दिया डायरेक्ट, तो इसका आगे ही आंसर है, समझ गए। ऑप्शन नंबर तिरानवे का हमारा बी हो जाएगा। तो आप देख लीजिए ऑप्शन नंबर बीस का सही था, समझ गए। तो बढ़ते हैं फिर आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चौरानवे क्वेश्चन है 94, गद्य को जीवन संग्राम की भाषा किसने कहा? अज्ञेय जी ने, मुक्तिबोध जी ने, निराला जी ने या जयशंकर प्रसाद जी ने? तो 94 का सही विकल्प होगा हमारा निराला जी। गद्य को जीवन संग्राम की भाषा किसने कहा था? अज्ञेय निराला जी ने कहा था, समझ गए। 94 का सी। पढ़ते हैं अपने फिर हम 95 क्वेश्चन नंबर 95 आपकी स्क्रीन पे है। यदि मैं कामायनी लिखता समीक्षात्मक ग्रंथ की किसकी रचना है? बताइए। महादेवी वर्मा जी की, सुमित्रा नंदन पंत जी की, शांति प्रिय द्विवेदी जी की, राम कुमार वर्मा जी की। तो पंचानवे का सही विकल्प क्या होगा? तो पंचानवे का हमारा सही विकल्प चला जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। दोस्तों अब आपके पंचानवे क्वेश्चन हो गए हैं, पचास क्वेश्चन जो पिछले थे उसका स्कोर जोड़िए और अब के जो आपके पाँच क्वेश्चन और रह रहे हैं इन सभी को जोड़ के कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन मुझे कमेंट करिए और टेलीग्राम चैनल पे हम जल्दी से बताएंगे आपका कितना कितना स्कोर रहा, समझ गए। तो बढ़ते अपने फिर हम छियानवे क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छियानवे, कामायनी एक पुनर्विचार, बताइए सुमित्रा नंदन पंत जी का, मुक्तिबोध जी का, जयशंकर प्रसाद जी का या रामदरस मिश्र जी का? तो छियानवे का सही विकल्प क्या होगा दोस्तों? आशा करता हूँ सभी को पता होगा, मुक्तिबोध, ऑप्शन नंबर बी, समझ गए। तो बढ़ते हैं संतानवे क्वेश्चन की तरफ। तो संतानवे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों, सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। भारतीय भारतीय चिंता का स्वाभाविक विकास डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस ग्रंथ में, किस ग्रंथ का भाग है? बताइए। भारतीय चिंता का जो स्वाभाविक विकास है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस ग्रंथ का भाग है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, मध्यकालीन धर्म साधना या नाथ संप्रदाय। तो हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा चलाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिंदी साहित्य की भूमिका, समझ गए। हिंदी साहित्य की भूमिका इसका सही विकल्प होने वाला था, समझ गए। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम अंठानवे क्वेश्चन की तरफ। तो अंठानवे क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। नई समीक्षा नए नए संदर्भ आलोचनात्मक कृति के लेखक कौन है? अज्ञेय जी, मुक्तिबोध जी, अशोक जी या डॉक्टर नगेंद्र जी? तो अट्ठानवे का हमारा सही विकल्प क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, नए समीक्षा नए संदर्भ आलोचनात्मक कृति के लेखक हमारे डॉक्टर नगेंद्र जी हैं, समझ गए। बढ़ते हैं अपने फिर हम निन्यानवे क्वेश्चन की तरफ, सेकंड लास्ट। तो निन्यानवेवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है मेरे साथियों। लोक हृदय में हृदय के लीन होने की दशा को, दशा का नाम रसदशा है, बताइए।
प्रेमघन जी, आचार्य शुक्ल जी, बाल कृष्ण भट्ट जी या निराला जी? तो निन्यानवे का सही विकल्प बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, समझ गए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी इसका सही विकल्प होने वाला है। तो बढ़ते हैं अपने फिर हम लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो लास्ट क्वेश्चन का जैसा कि मैं आप सभी को पूछता हूं कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, तो आज भी क्वेश्चन पूछूंगा हंड्रेड का आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे और फाइनल स्कोर भी आप मुझे बताएंगे सौ में से कितना रहा। पचास क्वेश्चन यहाँ आपने करे, पचास क्वेश्चन हमने कल किए थे तो हंड्रेड क्वेश्चन हो चुके हैं, हंड्रेड में से आपका क्या स्कोर रहा तो मुझे आप बताने का कष्ट जरूर करें दोस्तों। और कैसी प्लेलिस्ट आपको लग रही है, कैसी आपको टेस्ट सीरीज ये लग रही है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताने का ज़रूर प्रयास करिए दोस्तों। इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पूरे हो चुके हैं और आपकी जितने भी इन क्वेश्चनों के जो आंसर है आपको PDF के फॉर्मेट में हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड हो जाएगी, समझ गए। तो आज आपको शाम के समय ये हंड्रेड के हंड्रेड पूरे के पूरे क्वेश्चन प्रोवाइड हो जाएंगे, समझ गए साथियों। तो आखिरी चट्टान तक किसका यात्रा वृत्तांत है आप सभी को बताना है कमेंट बॉक्स में, और आपके हंड्रेड में से कितने क्वेश्चन रहे, बेस्ट स्कोर ज़रूर बताना दोस्तों। और जितने भी मेरे साथियों का मैं बताना चाहूँगा 85 स्कोर रहने वाला है, 85 स्कोर रहने वाला है, तो उनको मैं ये कह सकता हूँ कि आपका ड्यू तो हो गया, ड्यू एडमिशन हो गया, ड्यू तो भूल जाइए कि ड्यू के लिए तो आपको भागना नहीं है। जेएनयू के लिए मैं बोलूँगा आप सभी को कि अगर आपकी कैटेगरी है, अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका एडमिशन हो जाएगा, जिसका भी 85 से स्कोर चला गया ऊपर, जिसका भी 85 से स्कोर चला गया इस Mock Test के अंदर, तो मैं बोल सकता हूँ उसको कि अगर आप पे कैटेगरी है O B C, S T या एस सी कैटेगरी, तो आपका हो गया एडमिशन। जर्नल वालों के लिए थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी, समझ गए। तो जर्नल वालों के लिए हल्की सी और मेहनत करनी पड़ेगी, आपका एडमिशन हो जाएगा, समझ गए। तो यहाँ पे आप जितने भी आपके क्वेश्चन हुए हैं हंड्रेड के हंड्रेड, तो आशा करता हूँ कि सभी जितने भी मेरे साथी Mock Test दिए हैं अच्छा स्कोर रहा होगा। तो जिसका भी मैं ब-, बोलना चाहूँगा कि जिसका 90 क्रॉस रहे या 85 तो उनके लिए है जिनका रिजर्व कैटेगरी वाले हैं, और 90 क्रॉस जिसका हुआ है तो वो जनरल वाले जितने भी 90 क्रॉस वाले हैं तो उनके लिए बहुत बढ़िया स्कोर है 90, कोई कम स्कोर नहीं है, क्योंकि इसके अंदर सभी क्वेश्चन आपको इसमें दिए गए हैं। और आगे जो आपके Mock Test और आने वाले हैं तो वैसे ही आपको Mock Test मिलेंगे जैसे कि जेएनयू कराता है आपका एंट्रेंस, समझ गए दोस्तों। तो यहीं पे हम वीडियो को एंड करेंगे और आपका शाम के समय पाँच बजे Mock Test होगा पचास क्वेश्चन का, then फिर उसका रात में फिर से नौ बजे आ, जो आपकी शाम की क्लास होती है, फिर सुबह सुबह पाँच आपकी नौ बजे क्लास होगी, समझ गए। तो हंड्रेड क्वेश्चन आपको पचास क्वेश्चन सुबह और पचास क्वेश्चन शाम को प्रोवाइड होंगे, समझ गए। और फाइनल में आपको लास्ट में टेलीग्राम चैनल पे हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन की PDF मिल जाएगी। दोस्तों हमने अपने MA HINDI ENTRANCE 2021 की जो प्लेलिस्ट थी उसको अपडेट कर दिया है, वहाँ जाके आपको 83 वीडियोस मिल जाएंगी। और ध्यानपूर्वक सुनिए, 83 वीडियो। तो आज की वीडियो को हम जोड़ के 84 वीडियो हो जाएंगे, यहाँ पे चौरासी पचासी वीडियो हो चुकी हैं। और एक बार मैं गारंटेड लिख के दे सकता हूँ आप सभी को कि जिसने भी, ध्यानपूर्वक सुनना, जिसने भी दिल्ली विश्वविद्यालय के लिए एडमिशन लेना है, अगर वो चौरासी पचासी वीडियो अगर पूरी वॉच कर ली, पूरी वॉच कर ली, जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी के सभी के सभी कर लिए, आपको कुछ भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, वो केवल पचासी वीडियोस देख लीजिए, दिल्ली विश्वविद्यालय बहुत ही बढ़िया तरीके से निकाल के आ जाओगे, चाहे आपकी कैटेगरी हो चाहे ना हो, समझ गए। यह मैं आपको लिख के दे सकता हूँ अगर आपने उन पिचासी वीडियोस को कर लिया, क्योंकि वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण एकदम स्पेसिफिक स्पेसिफिक क्वेश्चन लिए गए हैं जो कि हर एग्जाम में पूछा गया है कि और किस माध्यम से पूछा गया है, समझ गए। तो जेएनयू वाले भी आप ध्यानपूर्वक सुन लीजिए, पिचासी वीडियोज़ हो चुकी हैं MA HINDI की, तो आप ज़रूर उन प्लेलिस्ट पे जाके MA HINDI की जो लास्ट ईयर की है उन सभी को चेक कर लीजिए। प्लेलिस्ट को मैंने पूरा अपडेट कर दिया है, पिचासी वीडियोज़ एक ही में डाल दी हैं, उन सभी को कर लीजिए यार। सात सात आठ आठ दस दस मिनट की वीडियो होती हैं, उसमें दस बारह दस बारह पंद्रह बीस पचास पच्चीस क्वेश्चन ऐसे ऐसे होते हैं, सभी को आप जल्दी जल्दी कर सकते हैं। सभी को आपका एक तो हो जाए Mock Test हो जाएगा, क्योंकि इस समय जितने भी जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा आप ऑब्जेक्टिव लगा लेंगे ना, उतना आपके लिए बढ़िया होगा। अब मैं बता दूँ जितने भी साथी हैं, अब कोई नया सब्जेक्ट मत उठा के पढ़ना, उसको ना तो आपको याद रहेगा और भूल जाओगे आप, मैं इतना बता दूँ, क्योंकि जल्दी से याद नहीं होगा वो अगर आप कोई नया चैप्टर उठा के पढ़ोगे। बस जितना भी आपने पढ़ा है उतना रिवीजन करिए और ज़्यादा से ज़्यादा Mock Test लगाने का प्रोवाइड करिए। और हंड्रेड क्वेश्चन आपको मिलते ही हैं पर डे यहाँ पर, तो पर डे मैं कहूँगा आपका स्कोर बढ़ाते ही जाना है आप सभी को, इतना पढ़ना इतना पढ़ना है कि आपका हर डेली टू डेली दो से तीन परसेंट, तीन से चार परसेंट, पाँच से छः, ऐसा आपका स्कोर डेली डेली बढ़ना चाहिए। और जब आपका बीस तारीख को एग्ज़ाम होगा तो एकदम आप जो एग्ज़ाम है एकदम बढ़िया करके आ जाओगे, समझ गए। जेएनयू वाले सभी बता रहा हूँ। और जब जेएनयू का अगर हम बढ़िया निकाल दिए ना, अगर यहाँ पे जितने भी मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ एक बार निकाल दिए अगर आप, तो आप जब दिल्ली विश्वविद्यालय का एग्ज़ाम देंगे ना तो आपको लगेगा यार ये तो कैसा प्रश्न दे दिया। जो लास्ट ईयर मारे थे ना चार सौ में से चार सौ, तो इस बार आप भी चार सौ में से चार सौ होंगे। तो इस बार मुझे बहुत अपने इस चैनल पर से मैं अभी इतनी मेहनत कर रहा हूँ आप सभी के लिए, तो आप मुझे दिल्ली विश्वविद्यालय में से चार सौ में से चार सौ प्राप्त करके दिखाएंगे। मैं आशा करता हूँ इसमें मुझे साल लगते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से तीन से चार पाँच बच्चे इस बार चार सौ में से चार सौ वाले हैं, समझ के मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ। तो आप सभी को पता होगा, जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ कि जितने भी मैंने Mock Test में पहले कराए थे उन सभी के जब मैं कमेंट देखता हूँ कि कितने कितने सबके ठीक हैं, तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि लड़कियाँ भी बहुत मेहनत कर रही हैं, लड़कियों के भी कम स्कोर नहीं है, समझ गए। तो लड़कियों के तो, तो बोनस मार्क्स हमारा वहाँ मिल जाता है जेएनयू विश्वविद्यालय में। तो आप सभी अच्छे से तैयारी करिए। तो यही वीडियो को एंड करेंगे हम दोस्तों, मिलते हैं फिर अपने हम पाँच बजे वाली क्लास में। तो जय हिंद, जय भारत।